Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। इस डिजाइन को आप जेंट्स, लेडीज और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको छः के मल्टीपल फंदे लेकर तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। छः के मल्टीपल देखिए, आप इसमें छः फंदे गिन लीजिए, फिर से छः, फिर से छः, फिर से छः, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है, चार सिलाइयों का डिजाइन है और आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई, वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं इसमें थर्टी नाइन फंदे, छः के मल्टीपल करके और तीन फंदे एक्स्ट्रा। डिजाइन की अब ये पहली सिलाई है और सीधी साइड है। तो देखिए पहले फंदे को उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। यहाँ से अब डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो स्टिच के बाद एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक फंदा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये वाला जो फंदा है इसको हम ऐसे सीधा बना देंगे। तो जो हमने यहाँ दो का एक करके फंदा घटाया वो जाली से बढ़ा दिया। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ और दो का एक कर देंगे। जाली से फंदा बढ़ा दिया, दो का एक करके घटा दिया। तो एज स्टिच के बाद ये हमने छह फंदे का डिजाइन बनाया। अब इसी को बार बार रिपीट करते जाएँगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदे को ऐसे सीधा बनाएँगे। तो जो फंदा घटाया वो जाली से बढ़ा दिया। अब देखिए धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से ऐसे दो फंदे में सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। ये जो छह फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करना है। तो फिर से देखिए रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ़, एक फंदा ये सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस फंदे को पलट देंगे, धागा अपनी तरफ़ रहे और बैक साइड से दो का एक करेंगे। यही छः छः फंदे का डिज़ाइन बार बार रिपीट करते जाना है। फिर से देख लीजिए, हमने यहाँ पर ये एक फंदा उल्टा बनाया, धागा पीछे, दो फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ़, एक फंदा ये सीधा, फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से धागा अपनी तरफ़ करके दो का एक बना देंगे। फिर से डिज़ाइन को रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ़, एक उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे में आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ़, एक फंदा ये सीधा, फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे, फिर से धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, धागे को पीछे ले जाएँगे, दो फंदे को लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ और एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ़, इस फंदे को पलट देंगे, बैक साइड से दो का एक कर देंगे। यही छः छः फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते जाएँगे तो लास्ट में दो फंदे बचेंगे, इनको ऐसे उल्टा ही बुन देंगे। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। जो फंदा सीधी साइड पर उल्टा बनाया वो यहाँ सीधा बनेगा, जो हमने फंदे पांच सीधे बुने हैं जाली समेत वो यहाँ उल्टे आ जाएंगे। तो दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब देखिए एक सीधा और पांच उल्टे, यही छः छः फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते जाना है। धागा पीछे करके एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और पांच फंदे उल्टे। इस डिजाइन को बनाने के लिए सिलाई आप अपनी ऊन के अनुसार ले लीजिएगा। अगर आपकी तीन प्लाई वाली ऊन है, जैसे कि ये वाली है, तो नौ नंबर की सिलाई यूज कीजिए। और अगर आपकी ऊन नॉर्मल है, वर्धमान, ओसवाल, रैबिट, गंगा, किसी भी कंपनी की नॉर्मल ऊन हो तो आप दस नंबर की सिलाई यूज कर सकती हैं, क्योंकि हम जो सिलाई लेते हैं वो डिजाइन के अनुसार नहीं, ऊन के अनुसार लेते हैं।
तो पूरी सिलाई में अब आपने एक फंदा सीधा और पांच फंदे उल्टे, ऐसे करते हुए दूसरी सिलाई को कंप्लीट कर देना है। तो ये देखिए, दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई, तीसरी सिलाई और सीधी साइड है। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो एक फंदा ये स्टिच के बाद उल्टा, धागा पीछे और पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब यही छः छः फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाना है, एक उल्टा और पांच सीधे, यानी आपको जो फंदे जैसे दिखें वैसे ही बनाते हुए तीसरी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए, तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। चौथी सिलाई इसकी ठीक दूसरी सिलाई के जैसे बनेगी। स्टिच के बाद एक फंदा सीधा और पांच फंदे उल्टे, यानी यहाँ भी आपको जो फंदे जैसे दिखें वैसे ही बना दीजिए। तो ये देखिए, चार सिलाइयाँ डिजाइन की ये कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई पर हमें ये वाला जो डिजाइन बनाया है इसकी जगह चेंज करनी है। ये वाला जो उल्टा फंदा है इस पर हमारा ये वाला जो डिजाइन है यहाँ आ जाएगा। तो पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा, पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को पीछे करेंगे, यहाँ हमारी आधी डिब्बी बनेगी। तो ये जो उल्टा दिख रहा है इसको हम यहाँ सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ कर देंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ रहे और दो का एक फंदा बना देंगे। अब इन पांच के जो बीच वाला फंदा है जिस पर हमने पहली सिलाई पर जाली बनाई थी, इस फंदे को यहाँ हम उल्टा बुन देंगे। अब धागे को पीछे करेंगे, एक और ये दो, इन दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ, ये जो उल्टा दिख रहा है इसे सीधा बना देंगे। तो जो फंदा यहाँ कम किया वो जाली से बढ़ा दिया। फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे और दो का एक बनाएंगे। ये देखिए, स्टार्टिंग के ये वाले चार फंदे छोड़कर ये जो हमने पांच सीधे वाले का और एक उल्टे वाले का छह फंदे का डिजाइन बनाया है, इसी को बार बार रिपीट करना है। तो ध्यान से देखिए, दोबारा डिजाइन को रिपीट करेंगे। ये जो डिजाइन है इसके बीच वाला फंदा है, इसको उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे को हल्का सा ऐसे लूज करेंगे।
आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक बना देंगे। धागा अपनी तरफ, ये जो उल्टा दिख रहा है इसे सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट देंगे, बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। अब देखिए हमने ये छह फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करते जाएंगे। एक उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक बना देंगे। धागा अपनी तरफ और देखिए इस फंदे पर ऐसे जाली बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट देंगे, बैक साइड से दो का एक बना देंगे। धागा अपनी तरफ, इस डिजाइन के जो बीच वाला फंदा है इसको उल्टा बुन देंगे। धागा पीछे, एक और ये दो, इन दोनों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, इस एक फंदे को ऐसे सीधा बनाएंगे। धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे को लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक बना देंगे। धागा अपनी तरफ, ये जो उल्टा दिख रहा है इसे सीधा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक बना देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, ये वाला और ये, इन दोनों फंदे में आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये जो उल्टा फंदा है इसे सीधा बनाएंगे और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। पांच सिलाइयां डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड पर, जो फंदा हमने सीधी साइड पर उल्टा बनाया वो यहाँ सीधा बनेगा और जो सीधे फंदे बने हैं वो हमारे यहाँ उल्टे हो जाएंगे। तो ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या बनाइए, स्टिच के बाद एक, दो और ये तीन, यानी टोटल हमारे ये चार फंदे उल्टे आएंगे। धागा पीछे, अब एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब चार फंदे छोड़कर ये जो छह फंदे का डिजाइन बनाया, एक सीधा पांच उल्टे, इसी को बार बार रिपीट करते जाना है। तो बना ली, ऐसे ही बना लीजिए आप इस सिलाई को, एक फंदा सीधा और पांच फंदे उल्टे। और यहाँ लास्ट में भी देखिए, ये वाला फंदा सीधा बुनने के बाद आपके चार फंदे आएंगे, इनको आप उल्टा बनाइए।
तो छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सातवीं सिलाई पर आपको जो फंदे जैसे नजर आए वैसे ही बना दीजिए। स्टिच के बाद ये देखिएगा धागा पीछे करेंगे और ये तीन फंदे स्टार्टिंग के सीधे हो जाएंगे। तो पहला फंदा स्टिच, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ और ये एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और पांच फंदे सीधे। पूरी सिलाई में अब आपने ऐसे ही बनाते हुए जाना है। स्टिच के बाद तीन सीधे हो गए, फिर एक उल्टा, पांच सीधे, एक उल्टा, पांच सीधे और लास्ट में आपके तीन सीधे और स्टिच उल्टा आएगा। तो ये देखिए सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई उल्टी साइड पर, आठवीं सिलाई पर भी आपको जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बना दीजिए। पहला फंदा स्टिच है, उसके बाद तीन फंदे ये उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा और पांच फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा और पांच फंदे उल्टे। तो ये देखिए इस तरह से आठ सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो गया। इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को आप बार बार रिपीट करते जाएंगे तो इस तरह से आपका बहुत ही प्यारा सा ये डिजाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए पहला फंदा स्टिच है, उसके बाद एक उल्टा, दो फंदे में आगे से सिलाई डाल के दो का एक कीजिए, धागा अपनी तरफ करके ये जो उल्टा दिख रहा है इसको सीधा बना दीजिए, फिर धागा अपनी तरफ और इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, बैक साइड से दो का एक, और इस डिजाइन के जो बीच वाला है ये उल्टा आ जाएगा। तो ऐसे इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.